हलो फ्रेंड्स स्वागर आपका हमारे स्टूप चैनल में और फ्रेंड्स इस वीडियो की डिमांड काफी लोगों नहीं की थी तो मैं यह वीडियो लेके हाजिर हूँ इस वीडियो में हम लोग कम्प्लीट फुल पेमेंट गेटवें इंटिग्रेशन कैसे हम लोग अपने व हमारे वीवर में वीवर ने रिक्वेस्ट किया था कि सर पेमेंट इंटिग्रेशन की वीडियो बनाईए पेमेंट इंटिग्रेशन की वीडियो बनाईए तो मैंने सुचा एक वीडियो बना देते हैं जिसमें कम्प्लीट स्टेप गाइड कर देते हैं कि कैसे आप पे होने वाली है Spring Boot और Simple JavaScript का यूज़ करेंगे बट hold on बहुत सारे लोग हमारे मित्र फ्रेंड लोग बोल रहते कि सर आप react यूज़ करिये कुछ लोग बोल रहते आप एंगुलर रिउस करिए कुछ लोग बोल रहते आप Spring Boot में करिए कुछ लोग बोल रहते हैं Simple JavaScript में करिए तो बहुत सारे रिक्वस्ट आने के बाद मैंने आपर डिसाइड किया है कि अब मैं जो चीज समझाऊंगा वो एक कॉंसेप्ट होगा उस कॉंसेप्ट को आप कहीं भी लगा सकते हो तो मैं कोसिस करूंगा Generalized चीज समझाऊं और यह भी बताऊंगा कि अगर आपको Python में करना है या Node.js में करना है तो आप क्या changes करके इस चीज को आप Node.js में कर सकते हो तो मैं समझाऊंगा तो सिंपल जावास्क्रिप्ट यूज करूंगा और स्प्रिंग बूट में जावा यूज करूंगा बट अगर आप Python में यही पेमेंट integration लगाना चाहरे हो तो कुछ थोड़े से code को चेंज करने करके आप उसी code को या उसी चीज को समझ के आप Python की website में भी लगा सकते हो जैंगो में भी इसको integrate कर सकते हो या अगर आपके पास कोई Node.js के site है तो आप यही वीडियो देख करके Node.js में भी उसको implement कर सकते हो और जावास्क्रिप्ट का code तो से रहे गया रहेगा साथे साथ में अगर आप यह पूरा वीडियो देखते हो तो आप angular react के साथ भी इसको integrate कर सकते हो मैं आपको चीज़े समझाओंगा क्या करना है सिर्फ simple simple form को send करना है फिर आप react से कर दो चाहा angular से कर दो चाहा plain old vanilla script से कर दो वो सारी चीज़े सेम होने वाली है तो आपको सिर्फ concept समझना है payment का flow में समझाओंगा उसको समझना है तो step by step में आपको सबसे पहले payment का flow समझाओंगा then client से कैसे request मारनी है कैसे order को generate करना है order जब generate एक बार हो जाएगा तो order ID ले करके कैसे form को open करना है form open होने बाद payment form जब open हो जाएगा तो उसको कैसे हम लोग payment करानी के लिए server पे भेजेंगे वो सारी चीज़े में इस वीडियो में complete समझाने वाला हूँ तो ये वीडियो आपके लिए बहुत जादा important है क्योंकि आज कल भाई जवाना online हो रहा है तो जब online हो रहा है तो उस case में आपको भी कोई business करना है online तो भाई payment layers receive करने की ज़रूद पड़ेगी पड़ेगी तो ये वीडियो complete है full है तो आपको ऐसी वीडियो YouTube पे नहीं मिले रहते हैं तो मैं उस पर decision लेता रहता हूं comment कराता हूं फिर poll कराता हूं और काफी decision के बाद complete full video बनाता हूं काफी बढ़िया सी वीडियो बनाता हूं तो आपको क्या करना है चैनल को subscribe करना है video like कर देना है फिर से बार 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 बोल रहा हूं तो आप इसी तरीके से मुझे क्या कर सकते हैं support कर सकते हैं तो गाइज चलते हैं और वीडियो को start करते हैं step by step आप चीजों को सीखेगा देन उसको implement करिएगा और comment section में आप अपना नाम ज़रूर बताईए जिस आप चलते हैं वीडियो को start करते हैं और वीडियो को start करते हैं कैसे हम अपनी website या web application में कैसे integrate करना है वो तो भाई बात की बात है सबसे पहले हमें basic समझना होगा payment integration की तो हम लोग basic integration करेंगे उससे पहले में बता दो कि हम लोग यह payment integration कहां पर करेंगे तो हमारे पास एक project था smart contact manager जो कि हम लोग नमनाया था spring boot की help से तो हम लोग उसी spring boot के project में smart contact manager में यह payment integration करने व होता है एक्चुली में कैसे आपको अपनी वेबसाइट में डैनमिकली पेमेंट को रिसीब करना है और कैसे उसको इंटेग्रेट करना अपनी वेबसाइट में सब चीज में सिखाने वाला हूँ या अपनी वेबसाइट में परियुज करना है तो और पहां कहां पर उसकरों तो सब कुछ जगह बता दूंगा कि आपको आंगुलर का कोड यहां लिखना है पाइथन को कोड लिकना सबसे पहले आप यहाँ पर शिम्पल चावाज क्रिप्ट और इस पर बूट को यूज करके तो सबसे पहले आपको यहीं समझना पड़ेगा कि BHAI integration हम कै से करेंगين तो southern integration हम आपर जो करने वाले हैं वो razor pay करने वाले हैं सबसे पहले आपको यह समझना पड़ेगा कि razor pay actually में है क्या जब आप razor प्रिजर पी समझ जां कि क्या payment कैसे होता है अपनी website में payment को कैसे लगाते हैं वो चीज़ समझ पाएंगे तब हम लोग आगे चल का सीख पाएंगे कि यह payment gateway क्या है और हम कैसे payment को अपने website में integrate करते हैं तो सबसे पहले मैं यहीं सब्सक्राइब करता हूँ तो मैं open करूँगा notepad और यहां पर समझाओंगा आपको सबसे पहले तो क्या क्या जरूत है इसब चीज़ तो भाईया notepad छोड़े पेंट open करते हैं पेंट में आपको मैं सारी चीज़ समझाता हू तो भाईया आपको देखो यहां पर सबसे पहले अगर आपको अपनी website सबसे यह website आपकी यह website तो मैं यहां पर लिख देता हूँ यह हमारा web app है क्योंकि website नहीं बूल सकते हैं कर आप payment नहीं तो बड़ी से website होगी ठीक है तो यह आपका web app है यहां पर आपका web app है तो अब जब कोई बन्दा आपको request करता है आपके payment के लिए तो suppose यहां पर कोई आपका पिवाnen के लिए request आती भी है तो अब यहां कुछ चीजें आपको ध्यान देनी है कि कोई request suppose आई आप request आई-आ तो यहांपे payment का logic अपने server पर नहीं लिखते हो यहां पर payment gateways होते हैं थर्ड पार्टी लोग payment gateways ठीक है यहां पर लिख देता हूं gateways ठीक है तो हमारे पास payment gateways है मतलब दूसरी website से हैं सब्सक्राइब पास pay tm है pay tm payment gateway है तो आम लोग उज़ कर सकते है pay tm ठीक है इसी तरह बहुत सारे हैं यहां रेजर पे भी क्या है एक रेजर पे भी आपका payment gateway है ठीक है रेजर पे हो गया ऐसा करके pay you money हो गया बहुत सारे है इंस्टा मुझो ठीक है तो मैंने कुछ का नाम लिख दिया तो जब आपको कोई payment रेसीप करना होगा तो सब्सक्राइब कर रहो तो आप यहां फिर रिक्वेस्ट को कि भाईया मुझे यह payment चाहिए पेटीम सारा रिक्वेस्ट के साथ साथ अपनी डीटेल भी बीज़ दोगी इस अकाउंट से इतना रुपय निकालना है अब आपको कोड नहीं लिखना पड़ेगा पेटीम को सारी डीटेम लिखना यह credit debit सब कर देगा किस अकाउंट से कित्ता काटना है यह काट लेगा किस अकाउंट को कित्ता देना है वो काट दे करके और आपको यहां पर response में data बता देगा कि भाया payment जो है वो success हो गई है यह payment जो है वो fail हो गई अपनल गया तो दीज आर बेसिकली यह payment gateway जिसकी हम लोग क्या करते हैं payment अपने website में implement करते हैं जैसे message gateway होता है SMS gateway होता है तो यह हमारे third party websites है जो कि जिसकी हम लोग payment gateway अपने website में implement कर देंगे तो पैंसा एक bank से काटना दूसरे bank में लगाना यह सब दूसरे bank में जमा करना यह बहुत सारे अगर आप payment gateway जाके Google पर search कर लोगे payment gateway services तो आप बहुत सारे जी मिल जाएगी तो मैं यहां पर यूज करने वाला हूँ Razer पे Razer पे क्यों उसकर रहा हूँ बहुत important है Razer पे बहुत easy है और बहुत असाने से आप इसको अपने website में integrate कर सकते हो step by step और बहुत बढ़िया है मैं काफी उसके हूँ हाला कि यह कोई promotional वीडियो नहीं बट फिर भी मैं अपने website में यूज करता हूँ कई सारे client के website में यूज करता हूँ तो Razer पे exactly कैसे लगाते हो सब चीज में आपको सिखाने वाला हूँ तो चलते हैं आप से सीखते हैं कि Razer पे अभी तक हम लोग नहीं सीख लिए Razer पे basically है क्या एक payment gateway है इसकी help से हम अपनी website में payment को ले सकते हैं इंटिग्रेट कर सकते हैं डारेक्ट अगर आपके पास website नहीं है तो यहां से link create हो जाएगी तो आप डारेक्ट क्या कर सकते हो पेमेंट रिसीब कर सकते हो रिजर पे के account में और वहां से आप configure कर दोगे अपना bank account तो वह आपका account में आपका payment चला जाएगा आप चलते हैं यह सबलो हमारी website और हम अपनी website में रिजर पे integrate करना चाहते हैं कि यह हमारी website पे कोई आया और रिजर पे हमारा account जो भी payment हो डन हो जाए कैसे करते हैं तो सबसे पहले payment को करने से पहले या payment का कोई भी step follow करने से पहले आपको यहां पे सबदना पड़ेगा payment flow स सबसे पहले payment flow समझना पड़ेगा this is what all you need to understand payment flow अगर आप एक बार payment flow समझ गए पहले तो website बनाना तो आप अलड़ी सीख गए होगे उसके साथ साथ आपको अगर payment करना है तो आपको payment flow समझना पड़ेगा कि हमें चीजे तो आती ही तो हैं बड़ payment flow क्या होता है कैसे payment flow होगा पूरे website में client और server के बीज में तो हमारे पास basically तीन चीजे हैं एक हमारा client होगा जो HTML का page होगा या जो browser पे चल रहा होगा JavaScript वह हमारा basically client होगा ठीक है तो basically suppose हमारे है पे client है और एक हमारा server site का code होगा यहाँ पे basically अगर हम लोग Java बैकन यूज़ कर रहे हैं तो यहाँ पे जलेगा है जलेगा जावा स्क्रिप्ट ठीक है तो client पे JavaScript चलना ही चलना है तो आपको अगर जावा और जावा स्क्रिप्ट का combination ले रहो अंगलर उसकर रहे हो तो और यह यह तो और यह रहो जले है और फिलिमेंट करेंगो चीजे तो यहाँ पे हम बैकन पे जावा अगर ज लिख रहे होंगे, server पर Java लिख रहे होंगे, तो आप देखो, सबसे पहले क्या होता है, suppose यहां पर आपने client पर एक button दिखाया, user को pay, suppose आपने दिखाया, pay 50 रुपीज, pay 50 रुपीज, यह simple क्या है, आपकी, एक simple सी button है, अब button पर जैसे user क्या करेगा, प्रेस करेगा, या जैसे यह button यह किसी भी, कोई जरूरी नहीं button पर हो, जैसे ही user क्या करेगा, payment को initiate करेगा, तो सबसे पहले request हमें अपने server मारनी होगी, सबसे first request हमें कहा मारनी होगी, अपने server पर मारनी होगी, समझ गये, सबसे पहले request आपको आँख बंद कर समझना है, कि जैसे payment initiate हो, client करेगा, payment ज objects की, या normal request भोल सकतो, या asynchronous request या synchronous request कर सकते हो, अब हम लोग काफी बहतरी तरीके से implement करने वाले है, तो हम लोग क्या करेंगे, इसको और भी बहतरी तरीके से करेंगे, ठीक है, अब हमारे server यह request होगी, वो basically किस चीज के लिए request है, यह basically order को create करनी के request होगी, create order, कि भीया, अब client customer जो है payment करना चाहरे है, तो आप एक order create कर दो, हमको server को request भीयाइगे, अब यहाँ का Java के code के पास कोई तरीका नहीं order को create करने का, तो यह use करेगा Razer Pay की API, यह use करेगा Razer Pay की API, यहाँ पे API मिलेगी, कुछ classes मिलेगी, उन classes को create, use करके, यह क्या करेगा, एक order create करेगा, तो जै request जाएगी, रिजर पे के server पे, यह इसके लिए Razer Pay का server है, तो अब हमें order create करना था, तो हम order create करने के लिए कुछ functions या method use करेंगे, यहाँ मेलिक देता हूँ method, कुछ method या classes use करेंगे, यह method classes request मार देंगे, इसको, अब इसी बात है, आपके Razer Pay के, यह अपनी नहीं या Razer Pay के server मार देंगी, रिजर पे क्या करेगा, एक order create कर देगा, और यहाँ पे order का पूरी detail return कर देगा, order की पूरी detail return कर देगा, अभी मैं practically कर रहूंगा, जिसमें सबसे important क्या होगी, एक order की ID, OID या order ID, हाँ देख सकतो, order ID, इसी order ID से हम लोग क्या कर पाएंगे, payment को receive करा पाएंग, आगे payment को complete करने के लिए order ID बहुत important है, तो basically, suppose customer ने request मारा, initiate क्या payment, server पर हमारे request आई, server पर request आई, तो हम लोग एक order create करनेगे, तो order create करने के लिए, simply request जाएगी, razor pay के server पर, razor pay के server से request, हम लोग request जो गई है, उसको यह serve करके, क्या करेगा, यह order create कर देगा, order create करने के बाद, simply के लिए order की details आजाएगी, order की detail मतलब हमे order ID मिल गई, कि order create हो चुका है, अब अगर हम order को और भी अच्छा करना चारे है, और भी अच्छे तरिक से implement करना चारे है, यह अपने server पर कोई order का data रखना चारे है, तो हम लोग क्या कर सकते है, उस order को save भी कर सकते है, अपने database में, मैं जब कोई real time practical project कर रहा होता हूं, तो मैं order को save करना पसंद करता हूं, तो मैं क्या करूंगा, DB में database में order को save कर लूँगा, order ID, किस user ने किया था, उसकी ID, order की ID, साथी साथ में status की order अभी created है, कि complete paid हो चुका है, क्या है, वो सब चीज में store करना पसंद करता हूं, तो basically हम ल यहाँ पर भेज़ देंगे client को, ठीक है, client को भेज़ देंगे, यह amount, और order ID, order ID की जरुद पड़े की client को payment forward करने के लिए, payment को accept करने के लिए, तो order ID हम लोग यहाँ भेज़ देंगे, अब यहाँ पर amount आ जाएगा, amount, client को दिखेंगा, amount, and साथी साथ में order ID, order ID important है, order ID is very important, अब यह amount, और order ID को ले करके request मारेगा, direct आपके server पर नहीं, direct किस server पर?,ām TIM के server पर, reserve pay के server पर request मार देगा, reserve pay के server पर request मार देगा, किस चीज के लिए payment के लिए कितने payment के लिए इतना amount जितना server से मिला था और इस order के आईडी अब razor pay के server पे already order create हो चुका था पहले यह क्या करेगा ओल्री ओर order create हो चुका है तो बस आपका यहां पर दोगो payment जब request payment कर देगा और आपका balance को काट लेगा और आपका balance आ जाएगा और simply after successful तीन चीज़ आपको मिल जाएगी request response में क्या क्या चीज़ मिल जाएगी आपको payment की आईडी मिल जाएगी razor पे order ID मिल जाएगी जो आपने order ID वहां पे दिया होगा और razor पे signature मिल जाएगा verify करने के लिए तो यह चीज़ अगर successfully मिल रही है इसका payment successful हो गया आप यहां पर message दिखा सकते हो message दिखा सकते हो payment success का message आपको मिल जाएगा तो आप यहां पे payment success का message दिखा सकते हो payment success का message दिखा सकते हो अगर यह तीनों payment success हो गया payment success होने के बाद आप server request भेज सकते हूँ क्योंकि हम लोग क्या कर चुक है हम लोगों यहाँ पर order को save किया था देखो order ID को save किया था with status created तो हम लोग आप क्या करेंगे server को server request भेज करके हम उस status को paid कर देंगे अपने लिए कि बाद में हम लोग अपने ही server पर चेक कर पाएं कि भाया payment हो हुआ है कि नहीं हुआ तो हम लोग simply यहाँ पर यह काम कर लेंगे अपने समझ के लिए payment तो यहीं data रख लो बार बार आप रेजर पे से कहा निका लोग भाई payment वह क्या पता भाई दूसरे सर्वर पर आप क्यूँ डिपेंड हो रहे हो तो एक बार मैं इसको conclude कर देता हूं फिर में क्या करता हूं एक एक step by step में सारा पर चीज़ सिखाऊंगा कैसे आपको करना है सबसे पहले क्लाइंट क्या करेंगा payment को initiate करेंगा जैसे payment को initiate करेंगा तो हमारे सर्वर पर रिकोष जाएगी सर्वर क्या करेंगा order create करेगा, order create करने के लिए वो यूज़ करेगा Razer Pay की API और वो order create करेगा तो request जाएगी Razer Pay पे वहाँ पे order create हो जाएगा, order create होने के बाद detail आपके server side पे आ जाएगी, server side पे आ जाएगी basically order आपका सर्वा साइट पर मिल जाएगा तो हम चाहें तो और और को सर्वा साइट पर स्टोर कर सकते हैं अगर आप चाहो तो ना स्टोर करो को इशू नहीं अभी हम दूनों काम वह चीज करके दिखा देंगे बट मैं सेप समझता हूं कि हम लोग और और उसका स्टेटस ओर आइडी हम लोग सेब करेंगे अपने डेटावेस हैं तो हम लोग सो कर लेते हैं और देन यूदर आइडी की जरुद थैचक आउट फॉर्म के लिए तो हम लोग वह और आइड आइड और अमांट वापस भीज देंगे जब हम हम लोग या करेंगे यहां से फिर से हम लोग सम्मिट करेंगे चेक आउट फॉर्म विद अमाउंट और अडर आडी डारेक्ट किसको पेमेंट गेटवे जो कि रेजर पे है उसके सर्वर पे यह क्या करेगा क्योंकि और अडर क्रियेट हो चुका था और दुबार जब उसको अडर आडी मिलेगी तो यह पेमेंट को सक्सेस करा देगा और अमाउंट जो के सेंडर है पेमेंट का उसके अकाउंट से कटके रिजर पे के अकाउंट में आ जाएगा simply और जब आप्टर असे सक्सेफुल ओफ द पेमेंट आपको तीन चीज़ रिटर्न मिल जाएंगी क्लाइंट पे एक पेमे पेमेंट सक्सेस हो गया है तो आप क्या कर सकते हो सर्वर को कॉल कर सकते हो कोई शुने लास्ट में पेमेंट कैप्चर कैसे करना है यह सब चीज हम लोग बाद में देखेंगे पहले फिलाल आपको पेमेंट फ्लो समझ में आये कि नहीं आया एक बार यह जो फोटो मैंने उठ कर पाते हैं जिस आप से वेबसाइट में बताया जाता है हो या तो शॉटकट मारने कोशिश करते हैं अभी मैं यूटूब पर बहुत सारी वीडियो देख रहता हूं आप तो मैंने देखा भाई नोटिस किया कि बहुत सारे लोग शॉटकट मार रहे हैं यहां से रिक्वे बीटा मुझे लगता है जादा इंपोर्टेंट है आपको इतना वीडियो अब हम लोग आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि कहां लोग को लगाना है तो सबसे पहले हमें नीचे बैने स्टप्स भी लिख रखे हैं सारे स्टप स्टप बाई स्टप विद कोड लिख रखे हैं तो यह हमारा नोट से जो कि मैं आपको देने वाला हूँ तो आप जल्दी से मुझे बता दो कि वीडियो कैसे लग रही है कमेंट स्रिक्शन में आप अपनी इमेल आईडी और नाम जरूर लिखके कमेंट करो और वीडियो कैसे लग रही है यह ज़रूर करने लगोंगा जैसे इस वीडियो को रिक्वेश्ट बहुत सारे लोगो ने किया था अब चलते हैं सबसे पहले आपको क्या करना है सबसे पहले एक नई यह वीडियो इंपोर्टेंट है, फास्ट चलूंगा तो थोड़ा सा दिक्कत भी हो सकती हूँ, ठीक है, तो गाइस मैं यहाँ पर थोड़ा स्लो चलने को उसिस करता हूँ, ठीक है, तो simply हम लोगे यहाँ आ जाएंगे, sign up पे आप आओगे, और अपनी email ID से login कर देंगे, ठीक है, अपनी email ID से simple sign up कर लेंगे, एक नई ID बना रहा हूँ, तो simply मैं sign up कर दूँगा, तो आप देखोगे, simple क्योंकि मेरा account पहले से है, तो यह क्या करेगा, simply login करा देगा, को issue नहीं, ठीक है, तो देखोगे simply, आप जाओगे, simple login हो जाएगा, कोई issue नहीं, simple login हो जाएगा, ठीक है, simple आप देखोगे, dashboard पे आजाएगा, आपको account बनाना है, आप कैसे भी बनाओ, यूज कर लो, login, आप email ID उस करो, Google उस करो, आपकी मर्जी है, ठीक है, जब आप simply open कर लोगे, अब यहाँ पे आपको बहुत important चीजे समझनी है, देखो क्या समझनी है, सबसे पहले यहाँ पे दो modes है, एक है test mode और एक है live mode, जो actual data आप actual payment accept करोगे, client से वह आप live mode में करोगे, किस कहाँ पे live mode में करोगे, तो live mode में अभी नहीं जाएगा, live mode के लिए हमें KYC सम्मिट करनी पड़ेगी, तो KYC में क्या है, आपको बिजनस आपको क्या करना है, यहाँ पे सम्मिट करना है, कि किस टाइप का business है, आपका registered है कि नहीं registered है, तो किस category का है, आप अपनी website का URL दोगे, ठीक है, अगर website नहीं and state डालोगे and bank account detail डालोगे, क्योंकि जो payment आप accept करोगे, capture करोगे, वो किस bank में जाएंगी, bank, bank में, beneficiary का नाम डालोगे, FSC code account नमर यह सब डालोगे and फिर document upload करोगे यहाँ पे, अपना address proof में क्या चीज़ दे रहो, तीन चीज़ लेगा यह, अधार card लेगा, passport लेगा, voter ID ले कोई दिक्कत आती है, तो आप customer support को contact कर सकते हो, जब आपका KYC यहाँ पे चल जाएगा, बहुत असान है KYC एक बार update करा लें, that's it, जब KYC आपका on हो जाएगा, तब आप live mode पे जा पाओगे, अभी आप live mode पे नहीं जा सकते है, अगर live mode पे जाओगे, तो यहाँ पे आ जा जालते है, जब आपको integration पूरा test mode पे हो जाएगा, तब आप simply यहाँ से live mode कर देजगा, secret की change कर देगा, that's it, पूरा पूरा integration same to same रहेगा, ठीक है, तो हमको क्या करना है, यहाँ से, दूसरे step में हमें, simple आप देखोगे, दूसरे step में हमें क्या करना है, key को generate करना है, generate and download API key, तो अब यह API key कैसे download करनी है, बस देहां से देखियागा, दूसरे step, आप अपने dashboard पे आओगे, और यहाँ पर setting का एक option है, setting पर आजाते है, और simply API key का एक option है, इस पर आप simply click कर दोगे, यहाँ पर देखो मैंने API key पहले से download करके रखी है, तो यहाँ पर आपका generate API key का option तो मैं काँगा yes, तो जैसे आप click करोगे, तो यहाँ पर new key generated, नई key generate हो गई दो चीज, एक key ID generate हुई है, एक secret key generate हुई है, तो हम इन दोनों को download कर लेंगे, download key detail है, click करके download कर लोगे, तो यहाँ CSV file download हो जाएगी, तो हम इसको open करके आपको दिखा देते हैं, तो basically, यह हमारी key ID है, ठीक है, यह basically key ID है, and यह हमारी क्या है, secret key, यह दोनों keys use होंगी, अभी जब हम लोग इसको implement करेंगे, ठीक है, तो हम लोग अभी implement करेंगे, तो हम यह page open करके रखेंगे, और इसको हम लोग use करेंगे, यह वाली key secret and key ID, perfect है, इसको minimize कर देते हो, और हमारा दूसरे step भी okay ह हो गया, तो हमारी keys generate हो गई, अब हम लोग करेंगा, अगरना simply ही हाँ पर आना है, अब हम लोग को create a payment form, अब हम लोग को form create करना है, क्या create करना है form, जहां से user initiate करेंगा payment को, ठीक है, तो हमें अपनी website में चलना है, और एक form बनाना है, यहाँ पर यह चीज, button बनाना नहीं, प पे 50 रुपीज, button बनानी ही क्या, पे 50 रुपीज, ठीक है, तो हम लोग आ जाते हैं, form बना लेते हैं, उपनी website में, तो हम लोग को website कहा है, तो हम लोग आ जाते हमने spring boot में, और यह simply हमारा project है, smart contact manager, अभी तक आपनी smart contact manager नहीं देखा है, तो मैं लिंक डाल दोंगा भी, description मे आप जरूर देखिए, पूरा का पूरा project implemented है, पूरा का पूरा project implemented है, step by step मैंने project को ही अधार मान के सारा काम सिखाया हुआ है, अगर यह project सिख लेते हैं, तो आपको पूरा spring boot समझ में आ जाएगा, even अब तो इस video के बाद integration भी समझ में आ जाएगा, payment integration भी समझ में आ ठीक है, तो basically already इसको डेड़ लाग से जाधा लोग देख चुके है, ठीक है, तो perfect है, अब हम लोग चलते हैं, उसी को हम लोग चला देते हैं, अपने project को, तो हम लोग आपने spring boot को right click करेंगे, simply इस project को run कर देंगे, run as and run as spring boot कर देंगे, हमारा project already चल रहा है, आ जाते हैं, इ just add the rate gmail.com and simply अपने इस से लोग इन करना है, तो आप दोखो कि हमारा project simple हमारा login हो जाएगा, हम यहाँ पर context देख सकते हैं, क्योंकि मैंने clean and build कर दिया था, तो profile photo जा चुकी है, बड़ अगर हम अपडेट करना चाहें, तो update कर सकते हैं, अपर profile photo सब चीट अपडेट कर सकते ह हूँ, जिसते यह नाला के भाई कि यह हो नहीं रहा है, ठीक है, तो project हमारा perfectly चल रहा है, आप देख सकते हूँ, photo update हो चुकी है, बड़ ज्यादा बड़िया नहीं है, तो हम दो क्या करते हैं, क्या करते हैं, क्या करते हैं, दूसी photo choose कर लेते हैं, perfect आ जाते हैं नीचे, हमारा पूरा सब कुछ का मोरा profile देख पा रहे हैं, even setting में password change कर पा रहे होम पर आते हैं, हम यहीं पर एक form बनाएंगे, चोटा सा donation का, जहां पर amount लिखेंगे, and amount के नीचे payment button देंगे, आप amount लिखके, suppose आप 50 रुपीज लिख रहो, and pay का, आप pay की button होगे, click करोगे, तो payment initiate हो आप payment initiate कर सकते हो, बट यहां पर मैं donation का module बना रहा हूँ, तो donation में यहां पर form बनाऊंगा, and then वहां पर हम checkout का initiate करेंगे, ठीक है, तो हम लोग simply आ जाते हैं, हम लोग आ जाएंगे, किसमें show contact नहीं, यहां पर normal user के user dashboard पर, and simply new contact हमारी यह वाली button है, ठीक है, add new contact, हम इसी के न button बना देते हैं, ठीक है, क्या बना देते हैं, एक button, आप चाहँ तो card बना सकते हो, बट simply पहले input field बना देते हैं, input, type taxi रखते है, form को class में लगाते है, class form control, dash form control, बहुत आराम से करेगा, थोड़ा सा मैं margin y भी देता हूँ, 2 का, and simple, placeholder लिखता हूँ, placeholder लिखता हूँ, enter amount here, amount here, that's it, save करके एक बार check करते हैं, बना एक नहीं, field बन गई, ठीक है, और उपर heading देना चाहँ, तो आप heading भी दे सकते हो, यहाँ पर, हम देते हैं, h3 में, ठीक है, donate us, donate us, simple, और class में भी आप कुछ लिख सकते हो, मैं here class use करूँगा, margin y, और y में simple, मैं 2 use करूँगा, यहाँ पर donate us का heading भी आ जाएगा, perfect है, very good, बहुत बढ़ी है, ठीक है, मतलब इससे बढ़ी है कुछ नहीं है, ठीक है, तो हम simply 4 ले लेंगे, थोड़ा सा और space देनी कुछिस करेंगे, perfect है, ठीक है, 4 भी जादा है, थोड़ा 3 कर देते है, 3 पे I think perfect आएगा, तो आप perfect है, donate us, perfect है, य container पर मैं लगा दूँगा, text center, tab, ठीक है, और यहाँ पर देखो, यहाँ से मैं center पर करूँगा, button बनाऊँगा, button में class लगाँगा, BTN, और BTN के बाद, BTN, dash, success, ठीक है, tab दबा दूँगा, और मैं यहाँ पर लिक दूँगा, pay, ठीक है, save कर दूँगा, यहाँ से payment initiate हो सकता ह देखो, यहाँ पर amount डाल देंगे, suppose 20 रुपए, and pay पर क्लिक करेंगे, तो payment क्या हो जाएगा, initiate हो जाएगा, perfect है, आप चाहो तो button को block भी कर सकते हो, यहाँ, BTN, dash, block, use कर लो, आपकी button, full पर आजाएगी, यह देखो, तो आप यहाँ से भी, ऐसे भी कर सकते हो, यहाँ पर amount दोगे, 67, and pay पर क्लिक करोगे, payment initiate हो जाएगा, perfect है, आप थोड़ा सा, यहाँ पर margin और देदो, MT, MT, pay, हम दो चाहर देते हैं, हलका सा button नीचे कर देते हैं, margin, perfect है, तो यहाँ पर amount डिक सकते हो, 70, and pay कर सकते हो, अभी amount कोई जरूँ नहीं, अपनी website में ऐसा ही हो, बहुत दो amount होता, तो वहाँ से भी आप check out करा सकते थे, pay वही चीज़ है, check out वही चीज़ है, तो हम यहाँ अगर pay ना दे करके, आप check out दे दो, check out, तो यह वही चीज़ है, भाई, वह लोग को लग रहा होगा, तो check out ही है, यहाँ हम डालेंगे 50, and check out कर देंगे, that's it, तो 50 rupees का, amount है, उसका जो payment है, वो initiate हो जाएगा, यहाँ से, that means हमारा यहाँ से payment initiate हो जाएगा, यहाँ से, और हमें जाएगा request भेजनी है, server site पे, order create करने के लिए, तो request server site पे कैसे भेजेंगे, देखें, हम लोग JavaScript से भेजेंगे, पूरा कम Ajax से थ्रू करेंगे, पूरा कम Ajax से थ्रू क करेंगे, क्योंकि इस file को अगर हम open कर लेते हैं, तो यहाँ पर हम code लिख नहीं पाएंगे, मतलब STS जो है, यहाँ पर थोड़ा सा दिख्कत दे रहा है, JavaScript के code को लिख नहीं लिए, तो हम simply का करेंगे, right click करेंगे, और simply open, so in system explorer पे click करेंगे, and right click करेंगे, इसको open कर लेंगे किस में आता रहेगा, हमारे STS में आता रहेगा, यहाँ पर आता रहेगा, तो JavaScript के जितने भी coding है, मैं सारी coding में यहाँ पर करूँगा, सारी coding में यहाँ करूँगा, I think समझ गया, सारी coding में यहाँ करूँगा, अपने आप से code यहाँ पर आता रहेगा, चलिए, तो यहाँ प तो मैं यहाँ फंक्शन बनाऊंगा ठीक है तो function हम arrow function यूज़ करेंगे इतना तो आपको समझ में आ गया आता ही होगा arrow function कैसे बनाते नहीं आता तो आप यहाँ पे JavaScript आप कुछ भी नाम देख सकते हो या आप निकाल भी सकते हो बाद में चलो निकाल लेता हूं बाद में तो अभी मैं सर्फ यहां से कुछ नहीं ले रहा हूं यहां से कुछ नहीं लाँ बट आप पेमेंट इसको जर्नल इस function को जर्नल बनाने के लिए आप यहां पर पेमेंट ब्रेकेट में ले सकते थे बट कोई शू ने ठीक है अभी हम लोग पेमेंट निकाल लेंगे ठीक है तो हम लोग यहां पर एक मैसेज देंगे function चल रहा है क ठीक है यहां console.log लिख दो console.log और यहां लिख देंगे payment started payment started and simple save कर देंगे अब इस function को हम लोग बटन पर कॉल करेंगे तो चलते हैं अपने STS में and देखो कि यहां पर आ चुका है वही वाला code तो इसको save कर लेते हैं and simply user dashboard पर आ जाते हैं और इस बटन से कॉल करते हैं तो मैं लिख लेको on click on click and हम लोग payment start function कॉल करेंगे save करेंगे और आ जाएंगे अपने यहां पर इस पे इसको बंद कर देते हैं यहां पर आ जाएंगे and simple हम लोग refresh करेंगे और कुछ डालेंगे and console open कर लेते हैं inspect कर के console यहा रहा है तो हम यहां पर code दिखना start करेंगे सबसे पहले कितना payment कर रहा है इस फील्ड की value निकालेंगे कितना payment करना चाह रहा है 35 रुपए यहां पर इसकी value चाहिए तो हम लोग क्या करते हैं इसकी ID देते हैं तो हम लोग आ जाते हैं अपने STS में and हम लोग अपनी फील्ड क पर्फिक्ट है हम लोग यहां पर उसको यूज कर सकते हैं अपने यहां पर कैसे हम लोग वेरेबल लेंगे amount कितना amount वह payment करना चाह रहा है और simply मैं javascript jquery use करूँगा jquery use करके मैं value को निकालेंगे निकालूँगा तो मैं लिखूँगा payment underscore field dot well तो basic हमें value मिल जाएगी आप print भी कर दो check करने के लिए debugging करते रहो साथ में जिससे कोई दिक्कत ना हो ठीक है तो यहां पर मिल जाएगी एक बार id देख लो perfect है अब हम लोग जड़ा इसको save करके चलाते हैं तो हम लोग यहां एंगे पहले script में देख लेंगे code आया के नहीं code आ चुका है इसको save कर लेंगे and then हम लोग चलेंगे Chrome पर इसको एक बार रिफ्रस्स करेंगे and then हम लोग यहां पर डालेंगे बारा चेक आउट कर लेंगे perfect अभी दो कोई undefined आ रहा है इसका मतलब वैलू ढंक से नहीं आई वैलू नहीं है कुछ गलत हो गया तो अब एसे बात गलत यह हो गया कि यह बेसिकली डॉट नहीं लगाना मुझे आईडी है तो आईडी को टार्गेट करने के लिए हैस लगाना है सेब कर देंगे and simple has पर सेब करने के बार हम लोग आएंगे refresh कर लेंगे and simple फिर से लिखेंगे बाइस चेक आउट करेंगे तो आप देखो कि बाइस आ गया है यहा एया AMOUNT कही BACK Now तो नहीं है तो आप यह सार चेक्स लगा सकते हो अगर है तो आप यहां पर सकतो यह स्मय प através कर तो सकते हो अभी मैं आपको दिखा एंड question mark otherwise payment कर देंगे अगर इसके बाद अगर इसमें डाला तो मैं इसे function को return कर दूँगा इसके आगे कुछ भी नहीं होगा तो अगर आफ कुछ नहीं डालोगे एंटर करोगे तो blank आ रहा है यह चीज नहीं चल रहा है तो बस एक सिकन्ट एक सिकन्ट हम लोग यहाँ पर चेक तो रहा रहा है यार यार इसलिए और आ रही थी तो basically हम लोग क्या करेंगे सिंपल यह चेक कर लेंगे कि amount blank हो या amount null है तो हमें यहाँ पर दिखाना है perfectly अब हम लोग का code चलेगा यहाँ पर आते हैं रिफ्रेस्स करते हैं and simple हम लोग blank देंगे तो यहाँ पर आजाएगा amount is required that's it अगर आप blank दोगे तो amount is required आएगा चीज याद रखेंगा ठीक है तो amount required आएगा perfect है और अगर आपने कोई valid number दे दिया तो basically हमारा इसके नीचे का यह वाला code चलेगा यह वाला code this code will run तो यहाँ पर हमें basically order create करने के लिए request भीजनी है server पर यहाँ पर server request भीजनी है तो भीज देते हैं server request भीज देते हैं order तो basically हम लोग request भीजने वाले अगर आप चाहो तो मैं आप दिखा भी सकता हूं यह request भीजने वाले अपने server पर order को create करने के लिए तो मैं basically Ajax यूज करूंगा और यूज करूंगा jQuery Ajax function यूज करूंगा उसके लिए आपको एक चीज ध्यान दे नहीं है jQuery का full flashed version आपको अपने project में लगाना है तो आप यहां पर आजाओगे अप जहां पर आपने jQuery लगाया होगा तो यह चीज यहाद रखेंगा मैं आपको समझा दे रहा हूं आज आओगे अपने अपने base.html में यहाँ पर जो आपने head पर jQuery लगाई होगी slim.min.js इसको आप हटा दिजेगा और आप लाएगे यहाँ पर jQuery.min.js यह वाला चीज आप यहाँ पर लाएगे चीज आप दिखेगा अगर Slim है तो उसके अंदर Ajax function नहीं होता है तो Slim को change कर दिजेगा min.js यह मिलेगे कहां से आप आजाएंगे गूगल पर परफेक्ट सब कुछ नेट पर मिल जाएगा और यहाँ पर सर्च करेंगे jQuery cdn और पहले जो वेबसाइट उपन हो कि वहाँ से आप जाके cdn इसका copy कर लेजेगा यहाँ पर मैनिफेस्ट बर्जन पर जाएगा और य इगना है रिक्वेस्ट को भीजने के लिए ठीक है तो हम लोग सिंपली रिखेंगे Ajax तो हम रिखेंगे dollar Ajax function अब Ajax को कुछ parameters देने तो हम लोग object पास करना होता है याद रिखेगा यहाँ पर object वाला symbol लगाएगा ब्रेस ब्रेस ख्लोज तो मैं थ्वड़ा font को बढ़ा कर ठीक है तो बना लेंगे आजाते हैं दूसरा उसके बाद डेटा क्या भीजेंगे तो डेटा में पर्फेक्ट है नहां से देखें डेटा में हम लोग यूज करेंगे जैसन या फिर अभी छोड़ दो डेटा में हम लोग एक object यूज करेंगे जिसमें हम लोग भीजेंगे price या amount price ले लेते हैं price क्या है या amount ले लो amount equal to amount ठीक है तो बैसके लिए यह उपर वाली value मैंने इस object में भीज दिया amount में ठीक है पर्फेक्ट है नीचे आ जाते हैं अभी मैं बताऊंगा यहां पर थोड़ा change करना पड़ेगा पर्फेक्ट है नीचे आ जाते हैं and then हम यहां प रहे होंगे application slash json तो बैसके लिए हमारा यहां पर json का data है पर्फेक्ट है उसके बाद हम यहां भी उसकरेंगे type और type में युश करूँगा post type में युश करूँगा post कि हम post for method की request मारने वाले हैं I think समझ में आ गया होगा एक चीज में हमारा यहां युश करूँगा data type जो होगा वह हमारा होगा json तो हम्हां आज को json लिख देंगे पर्फेक्ट है तो यह सारी basic detail है जो हमारे request की basic detail है उसके बाद हम अगर मेरा success हो ज this function will invoked invoked when success जब success होगा तो यह function call हो जाएगा अगर कोई दिक्कत हो जाती है तो यह error function call हो जाएगा exactly वैसे बनाएंगे function और यह मुझे basic error हमको दे देगा तो हम लोग error ले ले लेंगे और error को simply console ले print कर देंगे तो हम लिख देंगे invoked when error invoked when error तो जब error आएगी तब invoke होगा यह जब तो यहां भी when कर देता हूँ when success ठीक है तो error आएगी तो मुझे कुछ नहीं करना है मुझे यहां पर simply console.lock करके error को console पर print कर देना है और alert देना है something went wrong something went wrong परिफेक्ट कुछ server पर गलत हो गया जिससे हमारी request नहीं generate हो पही और अगर यहां पर आ गया तो मैं response को print करने कोशिस करूँगा कि response में आ क्या रहा है तो हम लिखें console.log and response को चेक करेंगे ठीक है response पर चेक करेंगे इतना काम अभी हम लोग पहले करेंगे उसके बाद अगर successful हो जाती है request वापस आ जाती है तो क्या करना है मैं आपको चीज़ें सिखाऊंगा परफेक्ट है इतना काम हो गया इतना काम हमारा सब कुछ done है perfectly सब कुछ done है अब हमें क्या करना है simply क्योंकि हम यहां JSON के request भेज रहे हैं तो अगर पास करेंगे आप और चाहे तो हम कोई और डेटा पास कर सकते हैं सपोज हमें यह किस किस चीज के लिए है information तो हम यहां पर अधर में या info में कोई और भी चीज लिख सकते हैं कोई ज़रूरी एक ही चीज़ है and number of things यहां पास कर सकते हैं तो मैं लिग दूंगा information में कि यह यह order की request है तो अब कितना भी चीज यहां पर object बनाके दे सकते हो अगर आपको JavaScript का object आता है तो simply अब हमारा data पहुंच जाएगा user के create order पर डेटा हमारा पहुंच जाएगा तो हमें बैसकलिए एक URL बनाना है create order पर जो यह data को accept कर रहा हो amount को भी और information को भी accept कर रहा हो समझ गय हो गया तो अब हम सर्वर पर चलते हैं यहां पर यहां पर कोडिंग करते हैं इस सर्वर पर अपने सर्वर पर आते हैं जावा की कोडिंग स्टार्ट करते हैं जावा की कोडिंग स्टार्ट करते हैं जावा की कोडिंग करने के लिए तो पैमेंट फॉर्म बना लिया जब हम हम लोग payment पे क्लिक कर रहे हैं तो हमनों request server भीज दिया है अब हमें basically order razor pay की API यूज़ करके order create करना सर्वर साइट पे तो हमें क्या करना पड़ेगा basically to use server-side razor pay API हमें server-side razor API की API को यूज़ करने के लिए यह वाली dependency लगानी है मुझे यह वाली dependency मुझे लगानी है सबसे पहले पॉम पे यह वाला code हमें यूज़ करना है चले हम लोग करते हैं तब मैं आपको सिखाता हूँ कैसे करना है ठीक है तो अगर आपको help चाहिए तो आप आप गूगल पर आ करके लिख सकते हो रेजर पर रेजर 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 पर जावा इंटिग्रेशन जावा इंटिग्रेशन तो आपको code रोट सब चीज मिल जाएगा ठीक है तो बस वेट कर लेते हैं थोड़ा सा यह दिखे जावा क्लाइंट कर लेंगे अँवा सब कुछ यहां से ब्लू कॉपी कर लेंगे और और जमख यहां रडशाओ तो बंद कर देंगे and simply आ जाएंगे सबसे पहले pom.xml में यहां पर हम लोग pom.xml में कहीं भी वह आला चीज यहां पर लगा देंगे आप xyz के जगा हमें लिखना है जावा रिजर पे एप्याई का वर्जन तो xyz नहीं चलेगा तो हम लोग यहां पर आएंगे and चलेंगे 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 कहां पर github पे चलते हैं smart contact manager पर राइट क्लिक करेंगे और यहां पर maven पर चलेंगे और एक बार अपडेट कर लेंगे प्रोजेक्ट को जिससे की API डाउनलोड हो जाए और हमारे प्रोजेक्ट में पर हमें क्या चाहिए तो हम लोग को यवारेल चाहिए user slash user slash create order तो बिसकली यह user slash order को हम लोग क्या करेंगे इसके लिए payment controller बना सकते हम लोग राइट क्लिक करते हैं new पे चलते हैं या हम लोग के पास user तो हई भाई user user controller में देखो आपको slash user तो यहां से मिल जाएगा तो आप इसी के अंदर बना सकते हो या चाहो तो चेंज करते हो बट मैं इसी के अंदर बना देता हूं perfect इसी के अंदर बना देता हूं आ जाते हैं सबसे नीचे या सबसे ऊपर आ जाते हैं यहां पर जो method है यह add common data यहीं बना देते हैं method बनाना कहीं बना दो चाहो तो नीचे बना दो कोई दिक्कत नहीं यहां पर मैंतर कतम हो तो यहां पर हम लिख देते हैं creating order creating order for payment थोड़ा सा में बड़ा कर लोंगा फॉंट जिससे आपको पता चले ठीक है एक function मा लेते हैं public जो कि रिटन कर रहा होगा and create order create order and simple हम लोग यहां से string थोड़ी देरी के लिए में return कर देता हूं जिससे error ना है यहां पर लिख देते हैं कुछ और ठीक है लिख देते हैं done वागरा कुछ भी लिख देता हूं यह आपके इमर्जिए ठीक है and simple हम लोग को यहां create underscore order that's it अब हमारा वो function यहां पर call होगा मैं अभी call करके दिखा भी दूँगा function और मुझे direct यहां से string भीजनी है कोई view का नाम नहीं भीजना है तो मैं यहां लिखूँँगा response body response body that's it अब मुझे done as it is मिल जाएगा वहाँ पर done अपने आप priorities मिल जाएगा मैं आपको दिखाता हूँ या एक बार message यहां पर दे देता हूँ यह चेक करने के लिए function चल रहा है कि नहीं चल रहा है तो मैं लिखता हूँ ठीक है and simple script में कुछ code है तो हम लोग यहां पर आ जाते है script को open करते है ठीक है देखते है तो script में क्या error है error है कुछ error है 70 line पर error बता रहा है देखते है 70 line पर क्या error है 70 line पर कुछ error है so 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 okay so हम लोग को यहां पर colon use करना है चोटी-चोटी mistake है जो आपको ध्यान देनी है ठीक है तो हम लोग को यहां पर colon करते है तो आप दो को error नहीं आया and then हम लोग payment को initiate करते है और checkout पर क्लिक करेंगे तो आप देखोगे यहां पर 80 line से कुछ message आया है 80 line से कुछ message आया है तो 80 line हमारी कौन सी है यह वाली error आया है perfect है error आया है को issue नहीं बट यहां पर आते हैं और हम server पर देखते हैं तो आप देखोगे यहां पर देखो है order function executed that means order function चला है हमारा यह वाला function चला है अभी तो प्रिंट हुआ that means order को क्या कर सकते हैं create कर सकते है function चल रहा है तो perfect है अब यहां के coding कर लेते हैं then देखते है successful order कैसे भीजना है इसके लिए यहां से हमें JSON return करना था ठीक है तो हम लोग क्या करते है जो वहां से data आ रहा है उसको हम लोग यहां पर accept करते हैं सबसे पहला step यहीं है accept करने के लिए बहुत असान है यहां पर आपको लिखना है request body तो हम लिखेंगा at the rate request body परफेक्ट है और हम जो data आएगा उसको मैप में accept करेंगे हमारे पास कोई custom टाइप नहीं है तो मैप में accept करेंगे किसमें मैप में accept करेंगे अगर आप Java यूज कर रहा हो तो Python का तरीका यूज करोगे इसको accept करने के लिए request को accept करने के लिए कैसे आप जेसन को accept करते हो या form से data कैसे accept कर सकते हो ठीक है बड़े हाप मैप यूज कर रहा हूं की जो होगी मेरी string होगी and value जो होगा मेरा object होगा string भी ले सकते थे value कोई शू नहीं एंड हम यहाँ पर data लिखेंगे हम लोग फिर से वापस आते हैं फिर से reference मारते हैं कोई दीख कर नहीं log out हो जा रहा है थोड़ा सा time लग रहा है बड़ चीज़े आप जल्दी से समझ जाओगे perfect है and मैं हाप email लिख रहा हूं 40 and check out कर रहा हूं हम order को क्या कर सकते हैं create कर सकते हैं तो वही हम काम करने जा रहें order को यहाँ पर create करने जा रहें तो सबसे पहले मैं price निकालोंगा यह amount निकालोंगा बाहर इस data से तो amount निकालने के लिए map अगर आपने थोड़ा सा भी पढ़ा होगा तो amount निकला आएगा बहुत असानी से हमें यहां पर इंटीजर चाहिए इंटीजर प्राइज या amount ठीक है तो इसको पूरे को इंटीजर में कैसे इंटीजर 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 डॉट पार सेंट और हम पूरा-पूरा यहां पास कर देंगे तो मैंने कुछ किया नहीं चीज यहां rocket साइज नहीं लगा दिए जो डेटा है पहले निकाला है फिर इसको स्ट्रिंग में चेंज कर दिया है फिर स्ट्रिंग को इंटीजर में चेंज किया तो amount हमारा इंटीजर में आ जाएगा पर्फेक्ट है अब हम यहां पर रिजर पे की API यूज करेंगे और को जनरेट करने के लिए तो सबसे पहले इंपोर्टिंग करते हैं इंपोर्ट करते हैं तो हम लोग यहां पर आएंगे सबसे उपर इंपोर्ट करने के लिए यहां पर हम लोग इंपोर्ट करेंगे कौन सी क्लास भाई देखते जाओ आप लोग यहां पर हम लोग इंपो ट्रेड़र पर क्लाइन अब मुझे दो चीज़ चाहिए होकी एंद सीक्रेट तो हम लोग अपना उपना करेंगे एक्सल अने यहां से हम लोग लोग को ले लेंगे कॉपी बस एक सेकेंड किसको की को कॉपी करेंगे बस कि क्यों को सबसे पहले कॉपी करेंगे सब्सक्नम करना है स्बस्क्राइब और चाहिए तो हम कीश पढ़ैंगे saint एक बिद्द सेख्यच यहां करेंगे फिर हम इन वारीबल मेश्ट्रों करेंगे अप्रस्टराइब कर नहीं है एक हम लोग करें तो अब जावा 11 में आपको तक्ता यहां पर से फूर क्लाइंट कर सकते हो तो मैंने वीयर से prepare कर लिया है वेयर करसके स्क्राइव कर सकोने जाओ 11 में लेकिन यहां पर एक्स्शिप्शन ऩो कर कर सकते हैं तो हमारा क्लाइन बन गया अब हम यहां हम क्या करेंगे है तो हम लोग यहां पे बना सकते सकते कोई भी क्या कर सकते हैं जो अभी मैं बताता हूँ पहले हिहां पे org कर रहे थे हैं चाहो तो आप यहां पर exception भी लेख सकते हो कोई अगर मैं आपको दिखाऊ हूं यहां पर तो यह दो हम लोग जैसन का बनाएंगे और क्या amount आ रहा है क्या currency यह सब चीज उस object में रखेंगे एं देन dus now और को क्रेट करेंगे आप यहां से भी देंख सकतो और सेंपल समें जाए और को कैसे करना आना है यह पट यहम सम्सक्राइब कर सकते ओं कौई दिखकर नहीं यहां से एंट पेस्ष स्ट करो बढ़ मैं dites करूंगा ऑप आप जैसन का object को create करो, json object, ob is equal to new json object, perfect है, and आप ob.put करो, सबसे पहले हमें चाहिए amount, तो हम string में लिखेंगे amount, तो बस एक सिकंड, बस एक सिकंड में हमारा सब हो जाएगा, amount, amount, perfect है, and value मुझे integer में चाहिए, लेकिन यहां पे integer का मतलब हमें देना है, rupees हम लोग ने लिया है, बट हमें उसको पैसे में convert करना है, तो जो भी amount है मेरा, उसको मैं into hundred कर दूँगा, तो हमारा पैसे में amount आ जाएगा, तो बिसके में पैसे में pass करना चाहिए, इसलिए मैं into hundred किया है, and then हम ob.put करेंगे, and put में दूसरे में currency लेंगे, currency, currency की spelling आप ध्यान से देखेगा, currency, और मैं Indian currency ले रहा हूँ, इसलिए मुझे वहाँ पे hundred से multiply करना पड़ रहा हूँ, तो मैं लिखूँगा inr, perfect, and then मैं recipe, is recipe लेखुँगा, तो मैं लेखूँगा. minesर, recipe, we keeper, recipe, and recipe मैं et simult मेर, Save the recipe, testinks meilleur, concept. recipe क्या चीज है, इसके बारे में और वी detail में आप सीख सकते हो, पढ़ सकते हो, union runge, रिजर पे, sample code में आप देखूगे, आपको ऐसलिए पता चल दाएगी,攻 रहा है सब कुछ आपको दिखा दे रहा हूं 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 ओर्डर हम लोग ने क्रेट किया है पर रेसिप order creating new order अब इसके लिए यहां से request जाएगी हमारे server को ठीक है तो यहां से अब request अभी तक हम लोग यहां पर coding कर रहे थे हैं यहां पर आप जैसे order create करोगे तो request जाएगी रिजर्पे के server पर वहां से order create होके आपको मिलेगा तो कैसे करना है बस आप देहां से देखिए जाएगा हम लोग यूश करेंगे यहां पर client client.orders.create और हम अपना ओबी को पास कर देंगे जो डिटेल उसको पास कर देंगे यह इस कलिए हमें क्या कर देगा order को देदेगा दिस यूर order आपका simple order यहां पर है मिल जाए का perfect अब इस order को आप यहां पर प्रिंट करके देखो कि बहुत यह order मिल रहा है order में क्या क्या मिल रहा है order create हुआ कि नहीं हुआ ठीक है अगर order सब कुछ create हुआ order मिल गया यहां पर आपको order मिल गया तो हम लोग क्या करेंगे आगे प्रोसीड करेंगे अद्वाइज हम आगे प्रोसीड नहीं करेंगे बाई कुछ error आ गई नहीं है order को हम लोग अपने dashboard पर चेक भी कर सकते हैं यहां पर जोडर क्रेट होगा हम transaction में आके इसको चेक भी कर सकते हैं तो हम login गूगल कर लेते हैं and then simple हम लोग login कर लेते हैं and order को हम लोग चेक करेंगे कि order generate हुआ है कि नहीं हुआ है तो अगर थोड़ा सा first हो रहा है तो वीडियो को normal speed पर देखिएगा भाई ठीक है या एक दुबार देखिएगा तो यह समझ जाएंगा तो आज का यहां पर simply देखिएगा ठीक है तो हम लोग आ जाते हैं यहां पर अब हम लोग क्या करते हैं simply यह code चलाते हैं देखते हैं order generate हो रहा है कि नहीं generator amount भी आप दीखेगा ठीक है तो अभी सायथ हमारा code बंद हो चुका है एक बार मैं यहां पर run करता हूं rerun करता हूं project and then देखते हैं क्या दिक्कत आ रही है ठीक है मैंने rerun कर दिया अपना project and कोई दिक्कत आ रही तो उसको solve करेंगे तो कोई दिक्कत नहीं आ रही project चल गया perfect है हम लोग यहां पर आएंगे and then refresh मारेंगे and then login कर लेंगे ठीक है login कर लेंगे and यहां पर हम लिखेंगे अपना code परफेक्ट है and then हम लोग यहां पर लिखेंगे 700 का मैं order resonate कर रहा हूं check out करूंगा perfect है तो हमें अभी error बिला but अगर आप यहां पर दिखोगे तो हमारा यहां पर यह वाले code से हमारे प्रिंट वा था and then order को प्रिंट किया तो यह order की information देखेंगे amount 7,700 और basically 70,000 पैंसे है amount paid ठीक है zero अभी paid नहीं हुआ notes में blank है रहा है किस दिन create हुआ order उसकी detail की information है ठीक है milliseकंड में amount due इतना due बचा हुआ है ठीक है currency INR है receipt number जो मैंने भेजा था वह है perfect है and then order की ID यह important है यह order की ID जरूत पड़ेगी हमें payment कराने के लिए successful कराने के लिए entity order and offer ID null status created attempts zero बार attempt हुआ इस तीज को verify अच्छे से करेंगे अगर हम लोग आ जाएंगे अपने यहां पर इसको refresh करते हैं देखते हैं 25 तारी को कोई 700 का order generate हुआ की नहीं तो आप देखें यहां पर एक order generate हुआ है amount 700 attempt zero है and receipt 23 and created 25 January 10 बच के 48 minute पे PM को generate हुआ created that means हमारा वहां से create हुआ है amount create हुआ 7000 का that means हमारा perfectly सब कुछ हो रहा है order create हो रहा है बस इस order को हमें client पर भीजना है जैसा कि हम लोग ने सीखा था यह order successfully create हो रहा है अब हम लोग order यहां पर भीजेंगे बट अगर आप चाहो तो इस order की information को अपने database में save भी कर सकते हो if you want if you want if you want you can save if you want you can save this to your database to your to your database तो इससे क्या होगा आपको भी पता चलेगा कि कितने लोगों ने कब order को generate किया है हलाकि यह जो रेजर पे का account है वो भी आप ही का account है बट फिर भी हमारे अपने database में information store रहेगी जो कि अभी हम लोग करने वाले है थोड़े दिर में पहले हम लोग क्या करते हैं इस order की information को हम लोग यहां से वापस भेज देते हैं तो हम लोग क्या करेंगे इसको string में convert करके यहां से return कर देंगे तो हम लोग simply यहां पर जाएंगे लिखेंगे and then हम लोग लिखेंगे 50 and then check out पे लिखेंगे तो आप देखोगे perfectly वो सारी detail आपको client पे मिल गई यहां पे मिल गई अब हम लोग form open कर सकते हैं हम open कर सकने कैसे open करना मैं चीज दिखाऊंगा बढ़ आप देखोगे amount 5000 पैसे का था यह 50 पैसे में है जो आपने 100 से उधर multiply कर दिया था बढ़ अगर आप 100 से divide कर दो तो यहां पर आजाएगा rupees तो यह चीज याद रखेगा सारा काम पैसे में हो रहा है हम लोग ने इसलिए server side पे इसको 100 से multiply कर दिया था इचीज याद रखेगा हम लोग आधा काम कर चुके हैं आधा काम क्या कर चुके हैं तो अब हम लोग देखते हैं आगे कैसे प्रसीड करना है तो अब मुझे यहां पर अपने जावस्क्रीट में यहां पर आंसर मिल जा रहा है कि भाई यह हमारा order create हो चुका है तो मैं इफ लगाँगा और मैं हो चुका है तो हम लोग क्या कर सकते हैं आप हम लोग range को initiate कर सकते हैं घैड मिस हम यहां पर फॉपम को ऑपन कर सकते हैं email open payment form open payment form औॉपन payment form एस नृट जो जो चाहिए होगा प्को पर आट यहां पर नोटस मैं करने के लिए जो जन और डडरा टी जनरेंट हुई है उसको हम लोग रूद गरनके payment को कराने के लिए तो किसमें steps है सबसे पहले आपको यह वाला script लगाना है check out.js तो हम लोग को मिलेगी यह वाल इस script यहां से कहीं से देखते हैं से यहां से यहां से यहां से यहां से यहां से तो आपको Google पर आना है और यहां पर वेब इंटिग्रेशन वेब इंटिग्रेशन वेब इंटिग्रेशन वेब इंटिग्रेशन अदर्वाइज मैं पीडिया दे दूँगा यहां से भी कॉपी कर सकते हैं हम लोग यहां से भी चीज़ कॉपी कर सकते हैं एक सिकंड एक सिकंड एक सिकंड तो हम लोग यहां से भी इस चीज को कॉपी कर सकते हैं, इसको select कर लेते हैं, यहां से इसको कॉपी कर लेते हैं, यह चीज मैं आपको दे दूँगा, यहां से कॉपी करने के बाद हम लोग लगा देंगे अपने पेज में, यह script चलने से पहले, तो अब इसी बात है हमारा page, इस script चलने से पहले वो लगा दोगे परफेक्ट कोई रिक्कत नहीं ठीक है अब हम लोग क्या कर सकते हैं यह लगाने के बाद हम लोग यह options हमें create करने होगे यह options इस option नाम का एक variable करना होगा जिसमें हम लोग को की रखनी होगी amount रखना होगा currency रखने होगी name रखना होगा हम लोग यहां पर आ जाते हैं हम लोग यहां पर एक let options नाम का variable बनाते हैं जो कि object होगा परफेक्ट है object हो गया अब हम इसमें क्या-क्या रखना है जहांसे सबसे पहले की रखनी है अपनी की रखनी है जो की ID की dashboard से generate हुई थी की तो हमारे पास की है यह वाली की हम लोग यहां से copy करेंगे और इस की को as a string रख देंगे यह की हो गई परफेक्ट एक चीज हो गया next हमें amount रखना है तो amount अब आपने मन से नहीं लिखना जो response में amount आ रहा था आपने यहां पर amount देखो अगर आप आप ब्राउजर ओपें करो तो आपको मिल जाएगा कहीं amount लेकिए अम रेस्पॉंस जो है response-dot amount यूज करो पैसे में आपको amount मिल जाएगा तो यही चीज़ आपको यहां पर लिखना है तो हम लोग यहां पर लिखना है और इंडियन रुपीस तो हम लिखने है अम लोग न contact manager donation smart contact manager perfect है and then description चाहिए तो हम लोग description भी कुछ use कर सकते हैं and लिख देंगे if you want या donation लिख देते हैं donation perfect है and then हम लोग image में अपना एक photo दे सकते हैं image दे सकते हैं तो basically image में ले लूँगा अपने website से हैं तो हम लोग यहां जाते हैं and हम लोग learn code with दुर्गेश open करते है learn code with दुर्गेश अपने website open कर देते हैं ठीक है and यहां से हम लोग simple अपना यह चीछ logo copy कर लेंगे यह logo है यसी को URL copy कर लेंगे और इसी logo को हम उस यहां पर paste कर देंगे तो basically photo नेट से उठके आ जाएगी that's it कमा लगाएंगे और भी information जो हमें लेनी यह उस करेंगे क्या क्या लेना वाई देखते जो ठीक है और information क्या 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 लेना है इंपर्टेंट है तो आप कमा लगाने के बाद लगाने के बाद तुम्हें एक बाद देख लीजिए आप यहां पर स्वारी कॉमा लगाने के बाद सिंपली आप यूज कर लोगे दूसरा order ID तो इसको मैं सीधा कर देता हूं बाद में सेब करेंगे तो सही हो जाएगा ठीक है तो हम लोग यहां पर आएंगे और यूज करेंगे order underscore ID और order ID मुझे कहां से मिलेगी बाद रेस्पॉंस से मिल जाएगी order ID यहां से देखे order response.id यह id रही तो हम response.id यूज कर लेंगे परफेक्ट है यहां पर आ जाते हैं and then हम handler function यूज करेंगे अगर success हो जाता है तो फिर क्या होगा तो हम यहां पर यूज कर सकते हैं मैं प्रिंट करूंगा response में जो आ रही होगी रेजर पे रेजर रेजर पे underscore payment underscore ID यह प्रिंट कर दूँगा ठीक है उसके बाद मैं लेखूंगा console.log and then response में जो आ रहा होगा रेजर पे underscore order underscore ID then console में जो signature आ रहा होगा उसको प्रिंट करूंगा सब चीज देखने के लिए response.log and यहां पे हम लोग रेजर पे रेजर पे underscore signature signature that's it ठीक है तो इत्ती सारी चीज़े हम लोग यहां पर यूज करेंगे प्रिंट करने के लिए और उससे पहले मैं यहां पर लिख दूँगा payment successful या उसके बाद भी आप लिख सकते हो payment successful console.log and यहां पर लिख देंगे payment successful तो मैं श्रिंग होगा क्यों congrats congrats payment successful payment successful जब कि अभी मैंने कुछ भी यहां पर data server पर नहीं store कुछ information फिल पहले से करना चाहते हो तो मैं भी बताऊंगा कैसे करना है जैसे आपका जो फॉर्म होगा उसमें कुछ चीज पहले से फिल करना है तो आप यहां पर इस function को देने के बाद यूज कर सकते हो एक और value है प्रीफिल की तो आप यह सब data यहां से देख सकते हो मैं यही लिख करके लिख रहा हूं क्योंकि अब अब लिख दे रहा हूं यही दिखिए यही चीज मैं लिख रहा हूं यह प्रीफिल का मदब होता है यह data पहले से लिख के आएगा तो इसी को यहां से copy कर लेते है तीम अगर सब copy कर लेते हैं ज्यादा बड़ी है कि आप यहां अब लिख रहा हूं तो मुझे बड़ी चाहिए प्रीफिल वाला अब्जिक्ट परफेक्ट इसको copy कर लेते हैं और सिंप्ली यहां पर आते हैं प्रीफिल वाले अपनी पेश्ट कर देते हैं परफेक्ट है तो प्रीफिल में मुझे मिल गया पहले से जो नाम भर बहर आए कॉपी करके ढल देते हैं कुछ लिखने के लिए यह वंद राइगा तो लिख लेगा नहीं चाहिए ऐसाइगा तो यहां पे आपने इसके बाद में फिर से थे प्रीफिल खतम हुआ यहां पर प्रीफिल के बासिंप्री मैं डाल दूगा नोट्स और नोट्स में मैं यहां पर रिजर पे यह जगहा हम है, learn code with दुरुगेश, learn code with दुरुगेश, ठीक है, डाल दूँगा, perfect है, and then theme, किस color का दिखे, तो मैं here theme, जो भी use कर सकते हो, आपकी बदर जी, अभी मैं एक बार change करके भी दिखा दूँगा, that's it, तो I think option वाला variable complete है, हमारा option वाला variable complete है, जो कि start हुआ था, यहां से payment, जब request generate हो गए अप्शन वाला, अब हमें basically payment initiate करना है, payment क्या करना है, इनिशियेट करना है, तो payment को initiate करने के लिए हमें एक object बनाना पड़ेगा, razor pay का, बस आप tension बदेजिए, यहां पे एक variable लेजिए, razor pay is equal to new razor pay, razor, razor pay और अपना option सारे pass कर दिजिए, ठीक है, perfect, perfect option पास हो गए, अब यहां पर अगर आप handler बनाना चाहरे हो, तो handler बना सकते हो, ब open, यह form को अपने आप से open कर देगा, form को open करने के बाद मैं यहां पर यूज करूँगा, E dot default, E dot prevent default, बट हम यहां पर छोड़ देंगे, क्योंकि मुझे पास E तो हई नहीं कहीं, तो prevent default यूज करने का option नहीं, अगर payment unsuccessful होता है, तो क्या होगा, तो हम इस पे handler लगा सकते है, razor pay पे, कि object पे, देखे कैसे, हम लोग यूज करेंगे, razor pay dot, और आप देख सकते हो, यहां से net, यह देखे, on payment failed, तो यह function call हो जाएगा, ठीक है, तो on payment fail पे, मैं आँ जाओंगा, यहां पे, इसको paste कर दूँगा, बस मुझे razor pay one के जागा, अपना यह वाला variable यूज करना है, that's it अगर razor pay का payment fail हो जाएगा by chance, तो यह सारी चे alert कर देगा, तो मैं alert कर जाएगा, सारी चे console log पे print करूँगा, सब चीश log पे ही print करूँगा, बस एक message alert पे दूँगा, ठीक है, तो यह सब चीश मैं यहां पे लिख दूँगा, console dot log, perfect है, सब कुस log पे print हो जाएगा, and एक simple सा message दूँगा, oops, payment fail, तो alert लगूँगा, oops, payment fail, oops, payment fail, that's it, oops, payment fail, that's it, save कर देंगे, that's it, हमारा payment integration एक दम हो चुका है, perfect है, बस मैंने अभी तक server पे data कोई भी नहीं रखा हुआ है, कोई दिक्कत नहीं, अगर हमें जरूर थे तो मैं रख लूँगा, उसका भी मैं तरीका आपको सिखा दूँगा कैसे करना है, perfect है, तो इसमें दो Ajax की calling हो रही, सबसे पहले order को create कर रहे हैं हम लोग, अगर order successfully create हो जा रहा है, then हम लोग payment को initiate कर रहे है, options की help से, options पहले मैं बना लिया, क्या form में क्या क्या detail होगी, वो सब बना लिया, then हम simply razor pay का object यूज़ कर रहे है, option को set क करने के लिए, razor pay का simple open function उज़ करने, form को open करने लिए, आगे का काम total total सब कुछ क्या है, razor pay का है, perfect है, चलिए हम देखते हैं यहां पर, try करने की भारी ही आ गई है, चलिए आ जाते हैं वापस, and simple, पहले java script, यहां पर देख लेते हैं, आया है code की नहीं आया, तो आप देखो के सारा code आ चुका है, यहां page सब कुछ आ चुका है, perfect है, ठीक है, हम लोग इसको save कर लेते हैं, and then हम लोग क्या करेंगे, आके एक बार refresh करेंगे, अपने page को, and try करेंगे, कि भाया, सब कुछ हो रहा है, सही की नहीं हो रहा है, तो हम लोग simple refresh कर लेंगे, एक बार, and simple हम रुपीज का, and simply check out करेंगे, सो आप देखे क्या होगा, बहुत बढ़ी हा काम हो चुका हम लोग का देखे, perfect है, मैं check out कर रहा हूँ, perfect है, मतलब आप देख नहीं सकतो, आप विस्वास नहीं कर सकतो, एकीन नहीं कर सकतो, इतना सारा सब कुछ implement हो चुका है, इतना सारा implement हो आप देखोगे, यहाँ पर simple, तो आप देखोगे, आपका logo आ चुका है, जो URL आपने दिया था, smart contact manager आ चुका है, and रुपीज 89 का payment form open हो चुका है, यह open form किस function की help से हुआ है, यह इस function की help से हुआ है, इस वाले function की help से open हुआ है, and आप देखोगे, यहाँ पर यह object आया है, तो वही चीज हुई, जैसे आपने check पर click किया, request गई, server पर, वहाँ से response आया, response success था, order create हो चुका था, तो उसने यह सारी detail options बनाया, कि भाईया, key क्या है, amount क्या है, amount देखो, यहाँ पर 89 दिखा रहा है, ठीक है, यहाँ पर आपने पैसा पास किया था, INR दिखा रहा है, name है, देख रहा है, साथ ही साथ में donation, यहाँ पर यह दिखे, donation दिखा रहा है, description में, image यहाँ से उठा रहा है, आपका handler success हो जाएगा, तो यह चलेगा, profile में कुछ नहीं फिल है, तो आप देखो कि phone, email सा blank है, and notes में learn code भी दुर्गेश है, तो आप देखो कहीं learn code भी दुर्ग email अपना डाल देता हूँ, भाया, मैं अपने email डाल दे रहा हूँ, learn code with दुर्गेश at the rate gmail.com, and simple, मैं proceed पर क्लिक करता हूँ, perfect है, and simple, यह इतने सारे options यहाँ पर दे रहा है, card use कर सकते हो, card number, सब डाल सकते हो, आप UPI use कर सकते हो, Google UPI, Bheem, phone पे, and बहुत सारी UPI use कर सकते हो, ID के थूँ, यह scan code के थूँ कर सकते हो, साथी साथ में net banking use कर सकते हो, wallet use कर सकते हो, and तमाम चीज़ों कर सकते हो, बट मैं यहाँ यहाँ पर use करने जा रहा हूँ, अपना QR code, जैसे हम QR code पे click करेंगे, तो आप देखेगा, यहाँ पर QR code open हो जाएगा, हम मैं phone से scan करता हूँ, ह तो यहाँ पर काम हो जाएगा, अब यहाँ पर हमारा 91 वाला function चला है, payment successful हो गया है, यह वाला function चल गया, यह दिखे, 91 वाली line चली, बट यहाँ पर signature में कुछ है थी, कि spelling हो गयर गलत हो गई थी, तो इसको हम लोग क्या करते हैं, सही कर देते हैं, यह reserve pay underscore signature था, तो response dot, response dot, reserve पर underscore signature था, response dot underscore, हाँ, perfect अब ठीक है, बट अगर हम लोग आते हैं, success तो हो चुका है, कोई issue नहीं, अभी मैं आपको फिर से दिखा दूँगा, करके, ठीक है, अगर हम लोग आते हैं, अपने dashboard पर check करते हैं, तो आपका payment success हो चुका होगा, आ जाते हैं वापस, और मैं चेक कर दिखाता हो, यहाँ पर आ जाते हैं, and simply home पर click कर देते हैं, home पर click कर देते हैं, home पर click करने के बाद हम लोग आते हैं, और आने के बाद हम लोग, हम लोग, हम लोग यहाँ पर कहीं आते हैं, और आप देखो कि 89 का payment capture हो चुका है, यह देखे, 89 का payment capture हो चुका है, transaction में, और इ सब कुछ दिखा रहा है payment में हाँ पे capture हो चुका है सब कुछ दिखा रहा है तो परफेक्ट है चाप्चर हो चुका है और भी payment सब कर सकते हो कोई इसू नहीं है मैं आपको दिखाता हूँ और payment करके सपोस इस बार मैंने 333 का payment कर रहा हूं तो simply हम इसको बंद कर देते हैं and check out पर क्लिक करते हैं सो आप देखोगे perfect है आप कोई phone number देदो फिर से मैं phone number को इस पास कर दे रहा हूँ ठीक है phone number 10 digit का ही दूँगा ठीक है और को email id तो email id वहाई उस करूँगा अपनी learn code with durgesh address gmail.com and simply proceed पर क्लिक करूँगा परफेक्ट है और यहां पर simply हम card पर क्लिक करेंगे card नहीं हम UPI से करते हैं testing mode पर scan नहीं करना है बट जब आप actual करोगे तो scan करने की जुदद पड़ेगी तो मैं यहां पर QR code पर क्लिक करूँगा अब आप scan करोगे आपका काम हो जाएगा तो थोड़ी दिर बाद अपने आप scan ले लेगा ठीक है तो payment हो चुगा बट यहां पर alert क्यों नहीं यहां देखते है कुछ error आगे होगी करना हम लोग का काम है ठीक है तो यह क्या कह रहा है यह कह रहा है रेजर पर सिगनेचर की स्पेलिंग कुछ गड़बड़ हो रही है कुछ गड़बड़ हो रही है तो आई थिंग payment तो हो चुका होगा बट यहां पर changes नहीं reflect हो है तो एक बार refresh कर लो 333 का भी payment हो चुका हो देख लीजिए 333 का भी payment हो चुका successful है ठीक है email id के साथ है तो यहां पर changes reflect नहीं होते पर्फेक्ट है यहां पर नहीं हो था तो आप इसको फी एक बार open करके save कर लीजिए यहां पर भी changes reflect हो जाने तो हाँ ठीक है अब हम लोग try मारते हैं फिर से तो जब तक नहीं सही होगा अब बार बार try करते रहेंगे ठीक है perfect इसको बंद करते हैं refresh मारते है और इस पर 4444 का payment try मारते है परफेक्ट है number फिर से मैं यहां पे कुछ डाल दूँगा email भी कुछ डाल दूँगा अपना learn at the rate gmail.com या सही डाल दो भाई learn code with the rate gmail.com and simply proceed पे click करूँगा फिर से UPI scan की वा बार आ जाएगा hopefully congrats payment successful काम हो चुका है payment हो चुका है आपका और payment आ चुका है आप देखोगा यहां पर आपको ID भी मिल जाएंगी यह देखें यह आपकी रही payment ID this is your payment ID यह आपके payment की ID है ठीक है आहां यह आपकी order की ID 90 से जो आई है वह आई है payment ID एक बार दिखते है देखते है देखते है देखते है 90 से आई है वह आई है order ID तो यह बिसक लिए order ID है payment ID की spelling कुछ गत हो गई है यह यह आपकी जो है वह है signature ठीक है और यहां पर payment ID यह देखे payment की spelling का अलत हो गई थी payment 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 ID परफेक्ट तो अब सब कुछ यहां पर आ जाएगा अब हम लोग implement कने जारे CDN परफेक्ट है यहां पर आ जाते हैं और हम लोग CDN उठा लेंगे sweet alert का यह राज CDN इसको हम लोग copy करके लगा देंगे अपने प्रोजेक्ट में तो यहां जाते हैं और फिर से हम लोग चलते हैं base.html में and simply हम लोग यहां पर paste कर देते हैं इसको तो हम लोग आप sweet alert को भी message देंगे copy कर लेते हैं और हम लोग हम लोग हम लोग हम लोग हम लोग हम लोग आ जाते हैं अपने code में यहां पर तो जब success हुआ है payment तो payment success यह रहा हम यहां पर use कर लेंगे question and solve solve और यह चीज उठा के हम लोग यहां पे इसको यहां पर डाल देंगे यहां पर लोग यहां पर यहां पर यह रही है तो हम लोग यह यहां पर हम लोग वही वाला code यूस करेंगे ये वाला copy कर लेते हैं यहां पर आते हैं इसको पेस्ट कर देते हैं and oops oops वाले code को copy कर लेते हैं and यहां पर ले आते हैं oops वाले code ठीक है oops और मिहाले को, field यह आपका payment field हो चुका है by chance किसी भी region के से and यह जो है वह भी error type message है that's it and simple इसी तरह error message में यहाँ पर दे दूँगा जब आप कुछ enter नहीं करोगे तो enter नहीं करोगे तो basically amount required किज़ेगा इसको मैं comment कर दूँगा and यहाँ पर amount is required दूँगा amount is required तो थोड़ा सा अच्छा message जाएगा अच्छा message जाएगा तो आ जाते हैं इधर और सब कुछ refresh कर लेते हैं इसको एक बार open करके close जरूर कर लिजएगा देहां पर आते हैं simple and अपने इस पर refresh कर देते हैं and simply click करते हैं आप जाखो कि फेल्ट amount is required perfect अहां जाते हैं और हम initiate करते हैं टू जिरो टू का payment चेक आट पर लिए ते परफेक्ट है फोन नमबर डालते हैं परफेक्ट है email ID डालते है परफेक्ट है फोन नमबर और और कर लेते हैं test 10 डिजिट डाल ली है and simply proceed पर क्लिक कर देते हैं UPI पर क्लिक कर लेते हैं कि वार्गोड पर क्लिक कर लेते हैं and scan कर लेते हैं अपना code आपका payment successful हो चुका है okay क्लिक कर दो that payment हो चुका है और आप अपने server पर चेक कर सकते हो payment आपका डन हो चुका है that's it payment आपका हो चुका है देखो यहाँ पर 202 का payment capture हो चुका है अब आपको क्या करना है अब आपको simply यह testing हो चुकी है लाग चुका है बट इसमें बस एक चीज दिक्कत है कि अभी हम लोग अपने server पर data कहीं रखा नहीं server की help से हमने payment integrate किया तो बट server पर ही data मैंने रखा नहीं है तो हम लोग next video में क्या करेंगे यहाँ पर कुछ code लिखेंगे जिससे की हमारा कुछ important data server पर भी store हो जा है किस ने payment किया उसके payment order ID क्या थी payment success हुआ कि fail हुआ जैसे हमारे पास भी एक backup आता रहे है या बालो अपने ही project में आपको यूज करना है कौनसा payment किस ने किया है कौनसा order किस ने किया था तो हम लोग server पर इसको store करेंगे ऐसा नहीं छोड़ देंगे ठीक है तो हम लोग next video में सारा कम करेंगे दूसरी चीज एक चीज में यहां पर और बता दे रहा हूं कि यह code आप कहीं भी आप यूज कर सकते हो करना क्या है आपको request send करना है तो अब यह angular होता तो angular से भी बस data request भीजनी ही तो थी और अगर python होता तो python में सिंप क्या करना order ही तो generate करना है तो यह order generate कर आने के लिए python का code यूज कर लेते या फिर node.js का code generate कर लेते front end पे तो request आनी ही आनी है तो guys एक चीज और समझ लेते हैं हम लोग की अब हम लोग का payment integration हो चुका है हमारी website में payments successfully हो रहा है अब अभी सारा काम test mode में हो रहा है अगर आप payment को initiate भी करते हो यहां से payment को initiate भी करते हो अपने website से suppose आपने payment 111 का initiate किया तो आप देखोगे तो यहां पर test mode लिखके आ रहा है यह इसको live कैसे करेंगे actual production label पर कैसे हम लोग deploy करेंगे या actual website में आप कैसे इसको use करोगे तो उसको चीज हम लोग समझ लेते हैं तो आपको simply क्या करना है exactly सब को सेम रखना है बस क्या कर लेनी है उसके बाद आपको क्या करना है आपको यहाप simply live mode पर आना है जब live mode पर आ जाओगे तो exactly वहीं पर settings पर जाओगे और यहीं पर आपको API key मिलेगी है और API key फिर से generate कर लोगे बट अब आप live mode में हो that means live mode की API generate कर लोगे तो key ID secret की मिल जाएगे that's it आपको simply वापस आना है और यहाँ पर key ID जो हम लोग ने test mode वाली उसकी थी उसको आपको क्या करना है simple आपको उस key को actual mode वाली live mode वाली key उसकर लेनी है यहाँ पर that's it यह देखे जो हम लोग ने यहाँ पर उसकिया था यह यह key इसको आपको live mode वाली कर देनी है और backend में भी जो भी आपने यहाँ पर key use की है उसको आप live mode वाली key कर दोगे that's it क्योंकि यहाँ test वाली करोगे तो test लेगा जैसे ही आप इतना काम कर दोगे project को restart करोगे और restart करने के बाद जैसे ही आप project को run करोगे आपका live actual में payment receive हो ज कीज़े इस वीडियो को जरूर शेर करिएगा यह वीडियो काफी important थी और काफी लोगों के demand पर वीडियो थी और बहुत ही important वीडियो थी काफी मजाया होगा next वीडियो में अगर आपका comment response अच्छा रहा है इस वीडियो में तो हम लोग मैं next वीडियो में बनाऊंगा जिस पेमेंट इंटेग्रेशन की वीडियो का request मैंने लिया मैं मैंने तो आपसे next interesting video तब तक लिए जय ही जय बारत और हाँ अभी तक चैनल ने सब्स्राइब किया वीडियो को लाइक और शेर नहीं किया तो भाई कर दीजिए अभी तक वीडियो देख रहों तो क्या कर रहा है एक ती बड़ी बड़े फ्री में वीडियो बना रहा हूं तो आप को क्या करना है से चैनल सब्काइब और वीडियो को लाइक करना है और है एपियर रिपब्लिक टू आल अफ्यू क्योंकि आस रिपब्लिक है तो इस पाब आए